आपके लिए ठीके तीन स्टेप्स हैं पहले सुन लो द्यान से एक चोटा सा इन्फोर्मेशन है जो आपके काम की है देखिए विटा हमारे पास जब हम किसी कॉंपुटिटिटिव एक्जाम के लिए लड़ रहे होते हैं या पड़ रहे होते हैं तो सिर्फ तीन स्टेप होते सक्सेस का हो ठीक है आप यह चीज याद रखो बिटा आप हमेशा याद रखो इस बात को कि पहली बार में हो सकता हम फेल हो जाए हो सकता है पहली बार में सक्सेस भी हो जाए हो सकता है फेल होने के बार ट्राई वाला स्टेप ना आए सीधे सक्सेस वाला स्टेप आए लेकिन विए याद रखो कि लास्केट पर हमेशा सकसस का होता है इसका क्या मतलब हुआ इसका मतलब यह हुआ कि तब तक नहीं रुकना है जब तक आपको मतलब लास्ट सेब नमिल जायत अगर आप फेल हो रहे हो यह आप मतलब रमी लिखकर रहे हों सक्राइब के लिए आपको इसका मतलब अब अभी आप लास्ट टेप पर पहुझे नहीं हो अगर आप लास्ट स्टेप पर पहुंच गए ज्ञना जून लो लास्टरप पहुंचोगे मृम जब आप सारे स्टेप पार करोगे तो सर कितने try के step हो सकते हैं पता नहीं कितने भी हो सकते हैं तो आपको try करते रहना पड़ेगा और आपको हर एक step से उपर सोचना पड़ेगा कि हमने इतना पढ़ लिया हम इसके आगे का बढ़ाई करेंगे तो मेरा main point यह है कि failure एक step होता है success पे पहुँचने के लिए ट्राई करना भी एक step होता है success पे पहुँचने के लिए success last step होता है अगर आप इन में से किसी भी step पर है और आपको success नहीं मिली तो इसका मतलब यह है कि आप wait करिये उस सही step के आने के लिए आप रुकिये मत चलते रहिए वो step जरूर आएगा यह आपके लिए बिटा एक real वो है मतलब आप knowledge बोल लो या real आपके लिए motivation है कि आपको लगे रहना क्योंकि success आती है समय जरूर लगता हो सकता कुछ step add हो जाए लेकिन finally आप last step पे जरूर पहुँचोगे जिसे हम success कह रहे है हमेशा याद रखे है try के बाद failure नहीं आता try के बाद दुबारा से try आता हो सकता है failure वाला आप बोल रहे हो पर मेरे इसाब से आपने try किया कुछ सीखा है आपके लिए failure होगा मेरे लिए नहीं for example जिन बच्चों का selection नहीं हुआ और उन्होंने real try करी थी क्या वो fail हो गए नहीं उन्होंने कुछ ऐसा जरूर सीख लिया जो life में के लिए important है तो failure जैसा कुछ नहीं होता सिर्फ try होता है तो आप इस चीच को हमेशा याद रखो कि आप यहां नहीं रुख सकते आपको try करते रहना पड़ेगा क्योंकि वो last step आएगा तो चली लेक्चर को start